हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए एक बड़े ही अमेजिंग सी रेसिपी जो कि मेरे खुद के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। masterchef की रेसिपी आज हम बनाएंगे, जो masterchef के किचन में अल्टीमेट pressure test वाले एपिसोड में Chef Saransh Goila ने अपनी रेसिपी बताई थी, विच वाज safarnama. बड़ा ही खूबसूरत, जितना नाम खूबसूरत है दिखने में ये रेसिपी उतनी ही कहीं ज़्यादा खूबसूरत है, पर थोड़ी सी चैलेंज वाली और ट्रिकी भी, क्योंकि ये 100 स्टेप्स चैलेंज वाली रेसिपी मुझे खुद को अपने को चैलेंज करने में बड़ा ही डर लग रहा था। लेकिन फिर बहुत दिनों से ये रेसिपी, ये वीडियो पेंडिंग में चली जा रही थी, तो मैंने सोचा चलो इसे अपने आप को एक चैलेंज देते हैं और ये रेसिपी मैंने शूट करी आप लोगों के लिए और बहुत ही टेस्टी बनकर उभरी थी, बहुत ही अच्छी बनकर निकली थी ये रेसिपी और उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। तो safarnama का सफ़र शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले एक रिक्वेस्ट, वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर से करेंगे और सब्सक्राइब कर लेंगे चैनल को अगर कोई नए देख रहे हैं तो। और वीडियो को प्लीज़ स्किप करके नहीं देखेंगे, वीडियो को आराम से सुकून से देखिए। इतनी मेहनत से अच्छे से वीडियो बनाती हूँ तो प्लीज़ आराम से देखा करें। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
तो जी इस रेसिपी की शुरुआत करते हैं सबसे पहले सब्जियों को बनाने से। तो पांच सब्ज़ी बनेगी। तो सबसे पहली सब्ज़ी जो हम बनाएंगे वो है जैकफ्रूट घी रोस्ट। तो यहाँ पर मैंने कटहल लिए थे 250 ग्राम, जिसे मैंने हल्दी और नमक डाल करके उबाल करके इस तरह से श्रेड कर लिया है। अब यहाँ पर हमने एक पैन में जस्ट 1 टीस्पून घी डालना है और इसी श्रेडेड कटहल को हमने थोड़ा सा फ्राई कर लेना है कि इसके ऊपर अच्छी सी सौंधी सी खुशबू आ जाए। ये देखिए ये हो गया। इसे एक प्लेट में निकाल करके साइड पे रखते हैं। अब यहाँ पर वापस से मैंने जस्ट 1 टीस्पून घी लेना है और यहाँ पर मैंने ये मसाले लिए हैं, सब स्क्रीन पर लिखे हुए मिल जाएंगे। इसे हल्का सा रोस्ट करेंगे, साथ ही गार्लिक भी ऐड कर दिया मैंने और एक छोटे साइज़ का प्याज मैंने इस तरह से चॉप करके ले लिया है। हल्का सा रोस्ट कर लेंगे और बस यहाँ पर ये तैयार है। ठंडा करके इसे मिक्सी के जार में ऐड करेंगे। साथ ही 1 टेबल स्पून कश्मीरी चिली पाउडर लिया है, थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका हमने एक बिल्कुल फाइन सा पेस्ट बना लेना है। ये इस तरह से साइड पे रखते हैं। अब वापस से 1 टीस्पून घी लिया है मैंने कढ़ाई में और यहाँ पर राई डालेंगे 1/4 टीस्पून और करी पत्ता 20 से 25 डालेंगे। हल्का सा इसे स्प्लटर होने देंगे और उसके बाद यहाँ पर हमने ऐड कर देना है ये मसाला जो हमने पीसा था, साथ ही थोड़ा सा पानी। अब इसे हमने भूनना है अच्छे से, जब तक कि ये मसाले अच्छे से भून नहीं जाते और ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता। साथ ही थोड़ा सा मैंने यहाँ पर सॉल्ट भी ऐड किया है। अब यहाँ पर ये देखिए मसाले अच्छे से भून गए हैं और अब यहाँ पर हमने ऐड करना है ये कटहल और इसे अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेंगे। ये देखिए ये यहाँ पर हो गया। ढक करके कुछ मिनट के लिए पका लेते हैं और यहाँ पर ये हमारा कटहल घी रोस्ट बनकर तैयार है। देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी रखेंगे ताकि एक थोड़ी सी बाइंडिंग कंसिस्टेंसी हो, ठीक है। तो ये हमारा रेडी है, साइड पे करते हैं। दूसरी रेसिपी है हमारे अमरूद की सब्ज़ी। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले इसका एक मसाला बनाएंगे। 1 teaspoon red chilli powder, 1 teaspoon cumin powder, half teaspoon मैंने लिया है हल्दी और सॉल्ट, और इसे एक थोड़ा सा पानी डाल करके इस तरह से पेस्ट बना के साइड पे रखना है।
यहाँ पर मैंने लिया है पैन में वन टीस्पून ऑयल, साथ ही थोड़ा सा ज़ीरा डालेंगे, थोड़ी सी हींग डालेंगे और ये मसाला डाल देना है। अब यहाँ पर थोड़ा सा पानी डाला है और मसाले को अच्छे से भून लेंगे ऑयल सेपरेट होने तक। मसाले देखिए भुन गए हैं, ऑयल भी अच्छे से सेपरेट हो गया है। अब यहाँ पर ऐड कर देंगे ये किशमिश, ब्लैक वाले लिए हैं मैंने, ठीक है, आप नॉर्मल किशमिश भी ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर हमने ऐड कर देना है ये गावा, ठीक है, ये मैंने दो मीडियम साइज़ के गावा लिए थे जिसे मैंने इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेंगे। साथ ही मैंने यहाँ पर टमाटर को इस तरह से चॉप करके ले लिया था एक मीडियम साइज़ का, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। उसके बाद लिड लगा करके इसे गलने के लिए रख देते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये हमारे अमरूद जो है गावा, ये सॉफ्ट हो चुके हैं, ठीक है, गल चुके हैं अच्छे से। तो इसे अभी हमने अच्छे से मिक्स करना है और यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ चाट मसाला पाउडर हाफ टी स्पून और थोड़ा सा इसे मैश करेंगे ताकि थोड़ी सी बाइंडिंग कंसिस्टेंसी हो और जब हम इसे फिल करेंगे ना अपने कुलचे में तो ये बिल्कुल परफेक्ट रहे। तो ये हमारा रेडी हो गया है। चलिए इसे भी एक प्लेट में निकाल करके साइड पे रखते हैं। अब जी हमारी जो तीसरी रेसिपी है वो है आलू शॉर्टशे, ठीक है। तो इसके लिए मैंने सरसों का तेल लिया है लगभग थ्री टेबल स्पून। इसमें मैंने चार मीडियम साइज़ के आलू को छोटे छोटे पीसेस में कट करके ले लिया है और यहाँ पर सॉल्ट ऐड करेंगे, हल्दी ऐड करेंगे और इसे फ्राई करेंगे जब तक कि आलू हमारे पक नहीं जाते, सॉफ्ट नहीं हो जाते और इसके ऊपर अच्छा सा कलर नहीं आ जाता। ये देखिए कुछ इस तरह से। अब चलिए सारे आलू को हमने निकाल करके एक प्लेट में अलग करके रख लेना है। ये हो गया। अब यहाँ पर बचे हुए तेल में मैंने डालना है ग्रीन चिलीज सात से आठ चॉप करे हुए। उसके साथ ही मैंने यहाँ पर लिया है मस्टर्ड पेस्ट, लगभग ये वन टेबल स्पून भर करके है। इसे हल्का सा भून लेंगे। साथ ही थोड़ा सा सॉल्ट ऐड किया है मैंने और यहाँ पर हम ऐड कर देंगे ये आलू जो हमने फ्राई करके रखा था। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी सी इसमें एक बाइंडिंग कंसिस्टेंसी आए ना, उसके लिए मैंने थोड़ा पानी डाला है और ढक के पका लेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये आलू हमारे थोड़े से मैश मैश थोड़े से इस तरह से कर लेंगे, ठीक है, और ताकि ये हमारा थोड़ा सा बाइंडिंग कंसिस्टेंसी आ जाए। तो यहाँ पर ये हमारा रेडी हो गया है, इसे भी साइड पे रखते हैं। और चौथी रेसिपी जो है वो है हमारे मटर का निमोना। तो यहाँ पर मैंने कुछ मसाले लिए हैं, इसे मिक्सी के जार में ऐड कर देंगे। क्या कितने हैं सब आपको स्क्रीन पे लिखे हुए मिल जाएंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करके थोड़ा सा मैंने ज़ीरा पाउडर लिया है हाफ टी स्पून, धनिया पाउडर वन फोर्थ टी स्पून और यहाँ पर मैंने लिया हल्दी powder one fourth teaspoon, one fourth teaspoon गरम मसाला पाउडर और इसका पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से साइड पर रखते हैं। अब यहाँ पर ये भी सरसों के तेल में बनेगा फ्रेंड्स, तो मैंने वन टेबल स्पून सरसों का तेल लिया और इसमें ज़ीरा और हींग डाला है और साथ ही ये मसाले ऐड करके इसे अच्छे से ऑयल सेपरेट होने तक हमने यहाँ पर भून लेना है। साथ ही मैंने यहाँ पर थोड़ा सा सॉल्ट भी ऐड किया है।
ये देखिए, ये मसाले हमारे भुन गए हैं। अब यहाँ पर हमने ऐड करना है एक कप दरदरा पिसा हुआ हरा मटर, ठीक है। अब इस मटर को भी हमने मसालों के साथ में अच्छे से भुनाई करनी है ताकि इसका पूरा कच्चापन चला जाए और बड़ी ही सौंधी सी खुशबू आने लगे। ये देखिए, ये भी हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम ऐड कर देंगे एंड में चाट मसाला हाफ टी स्पून। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर ये हमारा थोड़ा सा ज़्यादा मतलब ड्राई लग रहा था तो मैंने थोड़ा पानी ऐड करके इसे अच्छे से थोड़ा सा इस तरह से मिक्स करके पका लेंगे। और यहाँ पर ये हमारा मटर का निमोना बनकर रेडी है। चलिए इसे भी निकाल करके साइड पे रखते हैं। अब जो हमारी पांचवी रेसिपी है वो है पिंडी छोले। तो यहाँ पर देखिए मैंने चने लिए हैं, ये काले वाले चने हैं, इसे मैंने नमक डाल करके उबाल लिया था इस तरह से पक जाने तक, ठीक है। इसमें अब हमने डालना है छोले मसाला, वन एंड हाफ टेबल स्पून लिया है मैंने। साथ ही इसमें red chilli powder half teaspoon डालेंगे और थोड़ा सा हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून और इसे अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर पैन में हमने डालना है ऑयल वन टेबल स्पून के करीब में। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा चॉप्ड गार्लिक और यहाँ पर मैंने जिंजर के जूलियंस ले लिए हैं, थोड़ा सा फ्राई करेंगे। साथ ही ग्रीन चिलीज ऐड करेंगे चॉप करे हुए। हल्का सा फ्राई करने के बाद में यहाँ पर मैंने कोरिएंडर लीफ ऐड कर दिया चॉप किए हुए और हल्का सा मिक्स करने के बाद में ये चने ऐड कर देंगे और अच्छे से इसे भून लेंगे, पका लेंगे। तो यहाँ पर लगभग एक मिनट के लिए मैंने पका लिया, रेडी है, साइड पे करते हैं। अब बनाएंगे यहाँ पर हमारे ब्रेड के लिए डो। तो ये kulcha का डो लगने वाला है। तो यहाँ पर मैंने ल्यूक वार्म दूध लिया है हाफ कप, ठीक है। उसमें हमने डालना है शुगर थ्री टीस्पून और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे जब तक ये शुगर थोड़ा सा डिज़ोल्व नहीं हो जाता। उसके बाद ऐड करेंगे ईस्ट थ्री टीस्पून लिया है मैंने। यहाँ पर इंस्टेंट ड्राई ईस्ट लिया है मैंने और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ढक करके इसे प्रूफ होने के लिए हमने साइड पे रख देना है दस मिनट के लिए। दस मिनट बाद देखिए ये ईस्ट हमारा इस तरह से बिल्कुल फ्रॉदी सा हो जाएगा। तब हमने इसमें ऐड करना है मैदा तीन कप। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे सॉल्ट वन टीस्पून और यहाँ पर मैंने लिया है हाफ कप दही और इसमें मैंने लिया है थ्री टेबल स्पून ऑयल। अच्छे से सारी चीज़ों को हमने पहले मिक्स कर लेना है। और यहाँ पर देखिए इसे बाइंड करने के लिए फर्दर हमें थोड़ा सा और दूध चाहिए, तो यहाँ पर ल्यूक वार्म दूध का ही आप यूज़ करेंगे। और यहाँ पर मैंने वन फोर्थ कप दूध लिया है, जितना ज़रूरत होगा उसके हिसाब से हमने इसका एक बिल्कुल चिपचिपा सा डो बांध लेना है। तो ये देखिए ये मैंने इस तरह से बिल्कुल चिपचिपा सा डो बांधा है, इसे मैंने प्लेटफॉर्म पर ले लिया है। और यहाँ पर मैंने वन फोर्थ कप दूध लिया था ना, तो देखिए पूरा दूध हमारा तो यूज़ नहीं होगा, वन टेबल स्पून दूध यहाँ पर मेरा बच गया था और ये हमारा चिपचिपा सा इस तरह सा देखिए डो लगा था, ठीक है। तो अब यहाँ पर मैंने लिया है वन टेबल स्पून बटर, इस तरह से रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए। थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे और इसे इस तरह से हमने स्ट्रेच करना है, बैक करना है, स्ट्रेच करना है, बैक करना है। और थोड़ा थोड़ा बटर भी हम बीच बीच में इस तरह से ऐड करते हुए वो वन टेबल स्पून बटर को पूरी तरह से यूज़ कर लेना है।
तो इधर देखिए ये पूरा बटर हमारा यूज़ हो गया ना। तो अब यहाँ पर चलिए, अब की इसकी अच्छी से जो नीडिंग करनी है ना, वो हमारे कुलचे के ब्रेड को बहुत ही सॉफ्ट बनाएगी और बहुत ही अच्छा जालीदार हमारा कुलचा बनेगा। तो ये देखिए ये हमारा तो डो लग गया। तो यहाँ पर मैंने वन फोर्थ कप दूध लगा था ना, लिया था ना, तो यहाँ पर देखिए वन टेबल स्पून दूध हमारा बच गया है अभी भी, ठीक है। तो ये डो रेडी है, इसे हम बोल में रख लेते हैं। इसके ऊपर हल्का सा बटर इस तरह से देखिए लगा लेना है और इसे ढक करके हमें एक घंटे के लिए साइड पे रख देना है। एक घंटे के बाद देखेंगे कि ये साइज़ में इस तरह से बिल्कुल डबल से भी ज़्यादा हो जाएगा फूलने के बाद में। तो बस अपने हाथों से इस तरह से पंच कीजिए, मतलब इसकी हवा निकाल दीजिए और इसे थोड़ा सा इस तरह से नीट कर लेंगे। इसका मैंने इतना बड़ा सा पेड़ा बना लिया है, सूखे मैदे से डस्ट करके इसे हमने रोल कर लेना है। तो वैसे तो masterchef के किचन में दिखाया था कि ये 12 इंच का उन्होंने मतलब बेला था, पर मेरे पास इतने बड़े कोई ट्रे नहीं थे जिसके ऊपर मैं रख करके बेक करती। तो ये जो ट्रे है ना पिज़्ज़ा पैन मेरे पर, मैं इसी में रख करके बेक करने वाली हूँ। तो इसी के हिसाब से मैं यहाँ पर देखिए कट कर ले रही हूँ। ये मैंने रोल कर लिया, उसके बाद मैं इतनी बड़ी सी रोटी कट कर ले रही हूँ। तो देखिए जो भी एक्सेस है डो वो मैं निकाल करके हटा लूँगी। तो ये देखिए ये हमारा कट गया। अब यहाँ पर हमने सूखा मैदा इस तरह से डस्ट कर लेना है दोनों साइड से, ताकि ये थोड़ा सा चिपचिपा ना हो। ये देखिए ये मैंने कर लिया, इसे मैंने एक बटर पेपर के ऊपर रख लिया है। अब बाकी का फर्दर जो हम काम करेंगे ना, ये बटर पेपर के ऊपर ही करेंगे, ठीक है। तो इस बात का आपको ध्यान रहे। तो यहाँ पर देखिए मैं आपको स्केल से दिखा रही हूँ, सिर्फ टेन इंचेस का मैंने यहाँ पर देखिए ये रोटी बेला है, ठीक है।
और वहाँ पर दिखाया था कि अशोका चक्र के मतलब उन लोगों ने रिप्रेजेंट किया था और टू टोटल ट्वेंटी फोर मतलब इसके पार्टीशंस किए थे। तो बस मैं वही कर रही हूँ, जैसे अशोका चक्र को हम लोग ड्रॉ करते हैं ना, सेम वैसे ही आपने मार्किंग लगा करके इसके टोटल ट्वेंटी फोर स्पोक्स आपने निकालने हैं। और यहाँ पर देखिए ये मैंने टोटल 24 स्पोक्स निकाल दिए, मतलब टोटल 24 मतलब पार्टीशंस कर दिए मैंने, इस तरह से मार्किंग लगा दी है। बीच में मतलब इस तरह से कटोरा रखेंगे और यहाँ पर मैंने चारों जो फिलिंग बनाई थी ना सब्जियों की, उसके मैंने हर एक एक के 10 से 12 ग्राम के करीब में मैंने लिया है और हर एक मैंने इक्वल करके माप माप करके लिया है और इस तरह से लंबाई में मैंने रोल कर करके ले लिया, लगा देंगे। बीच में मैंने पिंडी चने लगा दिए, ऊपर से फिर से एक रोटी मैंने बेली थी वो लगा दिया है, कटोरा बीच में लगा करके। और इस तरह से देखिए ध्यान से आपने मार्किंग करनी है कि एक की फिलिंग दूसरे के ऊपर इस तरह से नहीं मिले, ठीक है। फिर हम इसे कट कर लेंगे। अब जो हमने मार्किंग लगाई है ना, उसके हमने देखिए इस तरह से ध्यान से कट कर लेने हैं।
कट करने के बाद में इस तरह से देखिए नीचे के ब्रेड और ऊपर की जो ब्रेड है उसको हमने इस तरह से देखिए फोक की मदद से सील कर देना है ताकि इसकी एजेस सील हो जाए। फिर हर एक पेटल को उठा करके इस तरह से ट्विस्ट करना है जैसे मैं कर रही हूँ, और जो भी एक्स्ट्रा डो होगा ना उसे हमने निकाल करके साइड पे रख लेना है, ठीक है। और इस तरह से उठाएंगे, देखिए इसके पेटल को थोड़ा सा ओपन करेंगे क्योंकि ये कट होने से थोड़े से चिपक से जाते हैं तो आपने थोड़ा खोलना पड़ेगा। और जो भी एक्स्ट्रा डो हो उसके पेटल को बराबर करते हुए आपने इस तरह से तोड़ के निकाल देना है, जैसे मैं कर रही हूँ बिल्कुल वैसा आप करेंगे। तो ये देखिए ये हमारा कितना खूबसूरत सा बिल्कुल फ्लावर शेप का और कलर कॉन्ट्रास्ट देखिए कितना प्यारा लग रहा है। तो बस इतनी ज़्यादा मेहनत करके मैंने बहुत ही शौक़ से और बहुत ही प्यार से ये रेसिपी बनाई है आप लोगों के लिए। उम्मीद है आपको बहुत पसंद आई। कैसा लगा है मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, और वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर लेंगे चैनल को अगर कोई नहीं देख रहे हैं तो। तो यहाँ पर देखिए मैंने ना सेम डो मेरे पास थोड़े से बच गए थे, मैंने उसमें थोड़ा सा काला कलर मिला करके इस तरह से डो बना लिया ब्लैक कलर का। उन लोगों ने एक्टिवेटेड चारकोल यूज़ किया था पर वो मेरे पास तो नहीं थे, तो मैंने काला कलर से ही काम चला लिया। इस तरह से देखिए डो में मिला करके ये ब्लैक कलर का डो जब बन जाएगा तो इस तरह से ट्विस्ट कर करके इसे एक रोप की शक्ल में हम बना लेंगे, ठीक है। और इसे अभी हमने इसके कुलचे के ऊपर लगाना है। तो ये जो ब्रेड था इसके बीच से देखिए इस तरह से कटोरे को हटा लेंगे और ये जो ब्लैक ट्विस्टेड जो हमने ब्रेड बनाई है ना ये इसके ऊपर इस तरह से लगा लेंगे। लेकिन मुझे बाद में याद आया कि मुझे थोड़ा सा पानी लगा लेना था ताकि ये हमारा जो राउंड जो हमने बनाया है रोप की तरह ना ये हमारे कुलचे के ऊपर अच्छे से स्टिक हो जाए। तो वो मैंने पानी लगा लिया। उसके बाद बीच में मैंने थोड़ा सा दूध लगाया है, आप पानी भी लगा सकते हैं। थोड़ा सा कलौंजी और पॉपी सीड डाल करके रेडी कर लिया है। फिर से ढक करके इसे आधे घंटे के लिए साइड पे रख देंगे। तो आधे घंटे बाद ये देखिए थोड़ा सा फिर से राइज हो जाएगा, थोड़ा और मतलब फूला फूला सा हो जाएगा। तो ये हो गया। अब इसे बेक होने डालते हैं। तो मैंने पाँच मिनट के लिए ओटीजी को 180 डिग्री सेल्सियस पे प्री हीट कर लिया था और यहाँ पर मैंने टोटल 25 मिनट्स के लिए इसे बेक होने के लिए रख दिया था। अब यहाँ पर हम बना लेंगे स्मोक्ड बटर। तो देखिए मैंने एक कटोरे में बटर लिया है और बीच में मैंने छोटा कटोरा रखा है, उसमें जलता हुआ कोयला और थोड़ा बटर डाल के इस तरह से धुआं आने देंगे और ढक के छोड़ देंगे। तो तू सारा धुआं जब सेटल डाउन हो जाएगा ना तो ये हमारा स्मोक्ड बटर बनकर रेडी है। और इधर ये हमारा kulcha भी रेडी हो गया है बेक होकर के। देखिए कितना प्यारा कलर आया ना। अब यहाँ पर थोड़ा सा हम ये स्मोक्ड बटर लगा लेंगे। और यहाँ पर देखिए कैमरा अगर बहुत ज़्यादा हाई फाई क्वालिटी का होता ना मेरा तो और भी ये खूबसूरत लगता और भी ये प्यारा लगता। तो हर चीज़ डिपेंड करता है, मैं सनलाइट में शूट करती हूँ, नॉर्मल रेडमी का एक फ़ोन है मेरे पास, मैं उसी से शूट करती हूँ। तो जितना हो पाता है मैं आपको अच्छी से अच्छी क्वालिटी देने की कोशिश करती हूँ। लेकिन ये कितना रिजेंबल कर रहा है Chef Saransh Goila के safarnama dish से, वो आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। मैं तो बहुत खुश हो गई थी इसे बना करके। आप मुझे ज़रूर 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 कमेंट करके बताइएगा कैसा लगा है ये रेसिपी। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को अगर आपको पसंद आया है और आपको इसी तरह से रेसिपी देखने का शौक है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर लेंगे। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़ and thank you for watching. और यहाँ पर देखिए मैं जो क्वालिटी की बात कर रही थी ना, देखिए ये मैं किसी और मोबाइल से शूट कर रही हूँ।